नमस्कार, मैं Avinash Ranjan Gupta आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो में हम अध्ययन करने वाले हैं Punaruktvadabhas Alankaar के बारे में। अलंकार को हम लोग अंग्रेजी में फिगर ऑफ स्पीच कहते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं Punaruktvadabhas Alankaar का संपूर्ण अध्ययन। हम लोग सबसे पहले अलंकार की परिभाषा पर संक्षिप्त रूप से विचार कर लेते हैं। किसी वाक्य के वर्णन करने का चमत्कारिक ढंग अलंकार कहलाता है। दूसरे शब्दों में यूँ कहिए कि जिस सामग्री से किसी वाक्य में रोचकता व चमत्कार आ जाए वह सामग्री अलंकार कहलाती है। कहने का मतलब है, जब हम लोग कोई वाक्य कहते हैं तो जब हम उस वाक्य को कहने में विशिष्टता का समावेश कर देते हैं और वाक्य में चमत्कार या प्रभाव उत्पन्न हो जाता है तो उसे ही हम लोग अलंकार कहते हैं। और जिस विशिष्टता का प्रयोग हम लोग करते हैं उसे हम लोग अंग्रेजी में पोएटिक डिवाइस कहते हैं और अलंकार को हम लोग अंग्रेजी में फिगर ऑफ स्पीच कहते हैं। अलंकार के प्रकार देखिए, अलंकार तीन प्रकार के होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। अभी हम लोग शब्दालंकार पर आते हैं। शब्दालंकार की परिभाषा का भी हम लोग संक्षिप्त अध्ययन कर लेते हैं। जहाँ शब्दों में चमत्कार पाया जाए वहाँ शब्दालंकार कहा जाता है। इसका तात्पर्य यह है कि यदि उन शब्दों को बदलकर उनके स्थान में उनके पर्यायवाची अर्थात सिनोनिम शब्द रख दिए जाएं तो यह चमत्कार न रहेगा। अर्थात शब्दालंकार में जो भी चमत्कार उत्पन्न होता है वो शब्दों के माध्यम से होता है और अगर हम लोग एक शब्द की जगह उसका पर्यायवाची या सिनोनिम्स रख दे तो वो चमत्कार समाप्त हो जाता है। उदाहरण के तौर पर देखिए, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, तो हम लोग देख रहे हैं कि इसमें त वर्ण की आवृत्ति हो रही है और यह एक रिदम बन रहा है। उसी जगह अगर हम लोग ये जो तट है, तट की जगह हम लोग किनारा का प्रयोग कर दे और कहने लगे तरनी तनुजा किनारा तमाल तरुवर बहु छाए, तो वो रिदम नहीं बन रहा है। तो शब्दालंकार में शब्दों की बहुत प्रधानता होती है। शब्दालंकारों की संख्या कितनी है? तो शब्दालंकारों की कुल संख्या जो है वो दस है। हम लोग अभी Punaruktvadabhas Alankaar के बारे में अध्ययन करेंगे। Punaruktvadabhas Alankaar देखिए, जानी परे पुनरुक्ति सी पै पुनरुक्ति ना होए, वदाभास पुनरुक्ति ते ही भूषण कह सब कोय। अर्थात जहाँ दो शब्द ऐसे रखे जाएं जो पर्यायवाची हो और एक सा अर्थ देते हुए दिखाई दे, परंतु यथार्थ में अर्थ कुछ दूसरा ही हो, उसे Punaruktvadabhas Alankaar कहते हैं। उदाहरण के माध्यम से हम लोग इसे समझेंगे, लेकिन सबसे पहले हम लोग पुनरुक्तिवदाभास को विखंडित करते हैं, तत्पश्चात हम लोग इसे समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, पुनः उक्त ई वत आभास हो गया पुनरुक्तिवत आभास, अर्थात जो सुनने में एकार्थक और पुनरुक्त से जान पड़ते हैं पर वास्तव में ये प्रसंगतः भिन्न भिन्न अर्थ रखते हैं, उसे ही हम लोग Punaruktvadabhas Alankaar कहते हैं। यहाँ हम लोग एक एग्जाम्पल देखते हैं। क्यों ना होए क्षितिपाल सो नीतिपाल जग एक, जाके निकट जू रहत हैं सुमनस विबुध अनेक। तो यहाँ पर देखिए, पहली नज़र में हमें सुमनस और विबुध एक ही अर्थ देवता प्रतीत होता है, परंतु वास्तव में सुमनस का अर्थ है सुंदर हृदय वाला, सुंदर चित्त वाला, और विबुध का अर्थ है विशेषज्ञ या पंडित। और इस दोहे का अर्थ है कि हम लोग क्यों नहीं क्षितिपाल को, अर्थात हम लोग एक नीति का पालन करने वाले व्यक्ति को हम लोग क्षितिपाल राजा क्यों ना कहें, क्योंकि उसने इस पोजीशन को पाने के लिए अपने निकट किन लोगों को रखा है, सुंदर चित्त वाले लोगों को रखा है, विशेषज्ञों या पंडितों को रखा है, जो उसे हमेशा अच्छी बातें सिखाते हैं, नीति की बातें सिखाते हैं, और ऐसे लोगों को ही वास्तव में राजा बनना चाहिए। एक दूसरा एग्जाम्पल देखिए। बंदनीय के ही के नहीं वे कबिंद मतिमान, सुरग गए हु काव्य रस जिनको जगत जहान। यहाँ पर देखिए, जगत और जहान पहले तो एकार्थवाची जान पड़ते हैं, परंतु विचार करने से अर्थ स्पष्ट हो जाता है कि जगत का अर्थ हुआ जो गाना गाता है या जो गाता है, और जहान का मतलब हुआ संसार। अब इस दोहे का अर्थ देखिए, हम लोग उस बुद्धिमान कवि की वंदना क्यों ना करें जिन्होंने ऐसे काव्यों की रचना कर दी जिसके रस से सभी रसास्वादन करते हैं और उनके काव्य को सभी लोग गाते, इस संसार के सभी लोग गाने लगे। तो यहाँ जगत का मतलब हुआ गाना और जहान का मतलब हुआ संसार में। तो एक ऐसा कवि है जिसने अपनी रचना से, ये तुलसीदास के लिए लिखा गया है, अपनी रचना से काव्य के रस का समावेश सभी पाठकों में कर दिया और वे उनकी रचनाओं का गुणगान करते हैं, पाठ करते हैं संसार में। एक चौपाई है, ये जो है ये चौपाई है, इसका एक एग्जाम्पल देखिए। पुनि फिरी राम निकट सो आई, प्रभु लक्ष्मण पह बहुरी पठाई। ये देखिए, जब शूर्पणखा राम के सौंदर्य पर मुग्ध हो गई और उसे विवाह का प्रस्ताव देने लगी, तब राम जो है वो शूर्पणखा को लक्ष्मण के पास भेज देते हैं। फिर लक्ष्मण कुछ कहकर शूर्पणखा को पुनः राम के पास भेज देते हैं। तो यहाँ पुनि और फिरी लग तो रहा है, पुनि और फिरी एक अर्थ, लेकिन फिरी का अन्वय जो है वो आई से है। फिरी जो है वो आई से संबंध रख रहा है, इसलिए इसका अर्थ हुआ फिर लौट कर आया। अर्थात ये जो शूर्पणखा है वो कभी लौट कर राम के पास जा रही है, फिर लक्ष्मण के पास आ रही। तो यहाँ पुनि फिरी जो है लग तो रहे हैं एक जैसे, लेकिन इसका अर्थ हुआ फिर, और फिरी का मतलब हुआ लौट कर आना। अच्छा, यहाँ देखिए, अली भौर गूंजन लगे होन लगे दलपात, जहाँ तह फूले रुख तरु प्रिय प्रीतम की मिजात। तो यहाँ देखिए अली और भौर दोनों का मतलब भौरा लग रहा है, दल का मतलब भी पत्ता होता है और पात का मतलब भी पत्ता जैसा लग रहा है। रुख का मतलब भी पेड़, तरु का मतलब भी पेड़, प्रिय का मतलब भी जिसे हम पसंद करते हैं और प्रीतम का मतलब भी जिसे हम पसंद करते हैं, लेकिन ये दोनों के अर्थ जो है अलग-अलग है। कैसे? यहाँ देखिए, अली का मतलब सखी होता है, दोस्त, और पात कहने का मतलब हुआ पत्तों का गिरना। रुख तरु मतलब रूखे, सूखे हुए, और प्रिय प्रीतम प्यारा प्रीतम। तो यहाँ कहा जा रहा है भौरे गूंजने लगे, उसी प्रकार जब एक सखी आ गई या दोनों प्रेमी भी आपस में बातचीत करने लगे तो माहौल गूंजने लगा, होने लगे दलपात। और जब भौरा पत्तियों पर बैठ रहा है, सूखी पत्तियों को पार करके जा रहा है तो सूखे पत्ते गिर रहे हैं। उसी प्रकार जब प्रेमी और प्रेमिका उपवन में टहल रहे हैं और किसी पेड़ को या किसी पौधे को छू रहे हैं तो उसके सूखे पत्ते भी गिरने लगे। जहाँ तहाँ फूले रुख तरु, अर्थात उस पेड़ के रूखे सूखे फूल पत्ते झड़ने लगे। प्रिय प्रीतम की मिजात, अर्थात वो दोनों युगल जो है कहीं जा रहे हैं तो किसी भी पेड़ पौधे को स्पर्श कर रहे हैं तो सूखे पत्ते सूखे फूल झड़ जा रहे हैं। और अब हम लोग आज आते हैं अंतिम, ये एक कवित्त है, Punaruktvadabhas Alankaar का एक श्रेष्ठ उदाहरण माना जाता है। देखिए, भृगु लात पद ही प्रियवर राजत है, तो देखिए लात और पद जो है वो एक लग रहा है। मोर पंख पक्ष साज मेरे मन भावे है, राजय हार और बनमाल आड़ते दिखाई देत, काशी राज तन पर गोरज सुहावे है। रहे पर दोष सांझ समय में बिहारी श्याम, ललित अरुण अंग ताम्र को लजावे है। दक्षिण हरित हरे अंग संग बलदेव, कुंजर मतंग दंत कंद धरे आवे है। तो यहाँ पर ये जो भी दिख रहा है, लग रहा है एक अर्थ है, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए, एक भृगु ऋषि थे जिन्होंने क्रोधवश विष्णु के हृदय पर अपने पैरों से प्रहार कर दिया था और उनके पैरों के चिन्ह विष्णु के हृदय पर अंकित हो गए। तो वही कह रहे हैं भृगुलात, और पद का मतलब हुआ स्थान। वो कौन सा स्थान? हृदय वाले स्थान पर भृगु के पद चिन्ह अंकित है और वो बड़े ही सुशोभित लग रहे हैं। मोर पंख पक्ष साजे मेरे मन भावे हैं, अर्थात मोर पंख को धारण करने वाले श्री कृष्ण और उनकी प्रशंसा करने वाले लोग मेरे मन को भाते हैं। तो यहाँ पक्ष कहने का मतलब है पक्ष वाले लोग जो श्री कृष्ण की वंदना करते हैं। राजय हार बनमाल आड़ते दिखाई देत, तो देखिए राजहार वो अपने गले में वैजयंती माला धारण किए हुए हैं, बनमाल आड़ते दिखाई देत। और जब हम लोग बनमाल कहने का मतलब हुआ वन के वृक्षों की आड़ से जब कोई श्री कृष्ण को देखता है कि उन्होंने अपने गले में वैजयंती माला धारण की हुई है, तो ऐसा लगता है मानो उनके हृदय से ही फूल खिल रहे हों। काशी राज तन पर गोरज सहावे है, अर्थात काशी के राजा श्री कृष्ण के शरीर पर गोरज अर्थात गायों के चलने से जो धूल उड़ती है वो धूल उनके शरीर पर, उनके तन पर बहुत सुहाती है, सुंदरता बढ़ाती है उनके शरीर की। रहे परदोष सांझ समय में बिहारी श्याम, ये कह रहे हैं, देखिए प्रदोष कहने का मतलब है शाम का समय और सांझ कहने का मतलब भी है शाम का समय, लेकिन यहाँ परदोष कहने का मतलब ये दूसरे का दोष है, ये परायों का दोष है कि वो शाम के समय श्री कृष्ण के इस विचित्र और रमणीय रूप का दर्शन नहीं कर पाते। ललित अरुण अंग ताम्र को लजावे हैं, तो देखिए ललित अरुण अंग, अरुण अंग कहने का मतलब हो गया और ताम्र दोनों तो एक ही लग रहा है, लेकिन श्री कृष्ण का सांवला रंग शाम के समय ऐसा लगता है मानो वो सूर्य जैसे लाल हो गया है, वैसे ही उनका शरीर अरुण हो जाता है। और वो ताम्र, ताम्र कहने का मतलब है तांबे के रंग को भी वो लगा देता है। दक्षिण हरित हरे रंग संग बलदेव, अर्थात उनकी सुंदरता और तब बढ़ जाती है जब दक्षिण हरित अर्थात उनके बाएं तरफ हरे रंग संग बलदेव, हरे रंग कहने का मतलब होता है अत्यंत प्रसन्न हो जाते हैं जब उनके साथ उनके बड़े भाई बलदेव अर्थात बलराम खड़े हो जाते हैं। कुंजर मतंग, लग तो रहा है कि कुंजर और मतंग मतलब हाथी, लेकिन यहाँ कुंजर कहने का मतलब है बहुत बड़ा। कुंजर मतंग दंत कंद धरे आवे हैं, अर्थात बलदेव अपने कंधे पर बहुत बड़ा मतंग दंत, मतंग दंत कहने का मतलब हुआ हल, अपने कंधे पर धरकर आ रहे हैं और ये सब दृश्य आँखों के लिए अत्यंत रमणीय है, अत्यंत सुंदर है। तो इस तरीके से हम लोगों ने Punaruktvadabhas अलंकार के बारे में जाना कि दोनों पद आएंगे, लगेंगे कि वो एक दूसरे के पर्यायवाची है, सिनोनिम है, लेकिन वास्तव में वो अलग-अलग अर्थ के द्योतक होते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। हम पुनः मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।